ठीक है आईए कुश्चन पहला है 17 देसी मीटर माइनस 15 सेंटी मीटर देखिए इसका अंसर दो रूप में हो सकता इस बात का ध्यान रखियेगा कोई जबाब देगा सबसे पहला जबाब सरवन गोस्वामी का है और अन्नु सुकला का है about excited video ठीक है आपका भी सही है और इन लोगोंने सही जबाब दिया है तो भैया इसका अंसर क्या होगा अब पहला आपसन है कि 100 सेंटीicher होगा दूसरा 125 सेंटी मीटर 3135 सेंटी मीटर और इसका चौथा आपसन है एक सो बीस सेंटी मीटर इन इनमें कौन सा अप्सन होगा एक बार ट्राई करिए प्यार से फिर मैं बताता हूं जो लोग एक हजार बता रहे हैं वो लोग कहीं दूसरी दिशा में अभी जा रहे हैं बटक रहे हैं अगला बताईए 25 डेका मीटर से 40 सेंटी मीटर घटाईए यह डेका मीटर है याद रखना और यह 40 सेंटी मीटर इनको घटाएंगे तो कितना आएगा इसमें ABC में कौन सा सही है कोशिस करिए जल्दी इमानदारी से मैं थोड़ा मारकर में स्याही भर लेता हूं कि देखिए यह बहुत इंपॉर्टेंट है इन में से डीलेट की प्रथम समेश्टर परिक्षा में कोई ना कोई छोटा बड़ा कुश्चन जरूर आएगा जरूर आएगा क्योंकि इनकी कहानी थोड़ी बड़ी है जो पूरी स्टोरी जानता है वही कर पाएगा और है आसान कटिन बिल्कुल भी नहीं है सिल्पा केसरवानी का ए आरा जो की गलत है क्रिफ्णा का भी गलत है पंकत सिसो दिया ठीक है इसमें आप्सन में से आपको सेलेक्ट करने थे जो कि आप लोगों ने काफी गलत किये खूब ठीक है देखते हैं गलत है कि सही है जो भी यह भगवान जाने इसमें एक आप्सन और भी ले लीजिए नान आप दीज हो सकता इन में से कोई भी आंसर मैच ना करे देखे साथियों कल मैंने बताया था कैसे याद करेंगे इसका तरीका आज मैं याद करने का तरीका नहीं बताऊंगा आपने कलका कलाफ नहीं देखा तो कलका कलाफ जाके पंद्रा नंबर लाइब देख लीजिए हाँ आज लाइब नंबर सोला एक पंद्रा है हमें तो लग रहा है आज सोला है न हाँ सोला है तो साथियों एक डेसी मीटर जो होता है यह डेसी मीटर वो क्या होता पता है दस सेंटी मीटर के बराबर होता है अभी मैं इस कुछ मतलब नहीं रख रहा हूं सिर्फ इसी को हल कर रहा हूं ठीक है तो एक डेसी मीटर में 10 cm होता है और यह 17 cm है इसलिए बहिया 17 cm में 17 गुड़े 10 बराबर 170 cm हो जाएगा इसको इंग्लिस में लिख दिया हूँ फाइनल में हम घटाएंगे तो 170 से यह पहले से 15 था 155 cm आएगा 155 cm सही जबाब है ठीक है अस्वनी बेरी गुड बहुत अच्छे आगे बढ़ें फिर कोई डाउट तो बता दीजिए अच्छा इसमें थोड़ा मैंने नंबर चेंज कर दिया इसलिए आप लोग नहीं बता पाया अप्शन अच्छा आप बताईए इसको माल लेते हैं मैं कुईस्टन नंबर 3 क कर देता हूं इसमें मैंने एक बदल दिया गिंती कि अब इसमें से कोई ने कोई आप्शन आ जाएगा पहला कुश्चन नहीं तीसरा है अगर इसमें ए सही है तो आप तीन लिखोगे सी सही है तो तीन सी लिखोगे इस तरह का कमेंट करिए कि देखते हैं कौन पहले बताता चलिए जल्दी करिए नहीं लिख पाए तो वीडियो को पीछे करके फिर से देखिएगा बाद में आएए आगे बढ़ते हैं सबसे पहला सही जबाप कृफणा कुमार का है सोरी सही तो नहीं है लेकिन पहले इन्होंने दिया है रही तरीके से दिया है अंसर तो तो और अजीद कुमार का तरीका भी साइए उत्तर भी गलत है इसका सी नंबर है सही ठीक है इसको कैसे करेंगे भाईया इसमें अगर आप संदिखाऊंगे तो क्या करोगे आप लोग आप संदे दूंक्या लिखिये पहला आप संहें 9000 सेंटीमीटर कि दूसरा अप्षन है 24900 सेंटीमीटर कि दूसरा अप्षन है 24000 सेंटीमीटर कि दूसरे वाले में आप लोग आप्शन सेलेक्ट करें जल्दी से पटक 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 के भई चलो नेहा गुपता कोशिस करते रहिए कुशन नंबर सिकेंड थर्ड हो गया देखिए अब मैं सिकेंड का अंसर बताऊंगा लेकिन थर्ड वाला यहां लिग करके अभ्यास प्रसन की कलास हो रही है करत करत अभ्यास से और जन्मत होत सुजान और असरी आवत जात से सिल्पर परत निसान सुने है न इसलिए अभ्यास करना जरूरी है अभ्यास करना जरूरी है आईए देखिए एक और कुईश्चन कर लीजिए मैंने बहुत सारे कुईश्चन आप लोगों के लिए बनाए हैं पंदरा डेका से 95 सेंटीमीटर घटाई है पुश्चन नमबर चार पंदरा डेका मीटर माइनस 95 सेंटीमीटर आधा इंगलीज आधा इंदी इसको करके मुझे बताना इसका मैं सलूशन कराता हूं इसमें देखिये कुछ लोगों ने A बताया कुछ लोगों ने B कुछ लोगों ने D इसका करेक्ट जबाब है आपसल नमबर D जिन्होंने D बताया उनका सही है कैसे सही है क्यूं सही है मैं बता रहा हूं देखो बच्चा कल की कलास में बहुत से लोगों ने बहुत लापरव decameter बराबर 1000 cm होता है ठीक है यह क्यूं होता है कैसे होता है कल ने बताया था लाश्ट में अगर आपने पूरा अकल देखा होगा तो ऐसे गिंदे न मिली सेंटी डेसी मीटर देका है ऐसे देखो मिली सेंटी dc मीटर dc पच्वय नंबर पर जारा ना तो 4-0 लगता है क्योंकि cm उपर होता है dc मीटर नीचे होता है जब dc से cm में जाते हैं तो उपर को जाते हैं तो भाईया हो राजा हो यहां पर देखो अब 25 देक मीटर बराबर हो जाएगा 25,000 cm कितना हो जाएगा 25,000 cm तो यानि हमें 25,000 cm से 40 cm घटाना है तो फाइनल में आ जाएगा पचीस हजार माइनस चालीच अब पचीस हजार से 40 तो घटा लोगे ना क्यों पचीस हजार से 40 तो घटा लोगे ना हम कि चलो आगे चले है थीक है इसको घटाएंगे तो क्या होगा भाया 24,960 क्यों मैं सही लिख रहा हूं गलत चलो इसका जबाब दो घटा के देख लो इसको पचीस हजार से गटा लो फटा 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 उसको करके इसका बता उसको छोड़ो इसका बताओ उसका डी नंबर्स आई है देखो बेटा यह भी बता देता हूं बापु भाईया सौरी यह बेटा बोलने थोड़ी आदत गंदी हो गई आईए इसको भी बताता हूं इसके आप्सन लिखिए पहला आप्सन है कि 14,000 सेंटी मीटर दूसरा है 14,300 सेंटी मीटर दीफरा है 14,905 सेंटी मीटर चौथा है 14,950 सेंटी मीटर और नमबर का जब आप दीजिए ABCD क्या होगा रिमानसू भईया गलत है कौन सी दुनिया मेरी जी रही को अब से गलत है लेकिन इनका नाम पता नहीं पूरा क्या था भाई नेहा नाम के तीन-चार लोग हैं तो नाराज मत होईएगा तो मेरा कोई नुक्सान नहीं होने वाला है आई यह ठीक है देखते हैं इसका मैं सही जब आब अगर बताऊं मैंने तरीका बताया था लेकिन कुछ लोगों ने तरीका का पालन नहीं किया इसका option number नमबर सी सही है ओप्सन नमबर सी जो फोर में सी लिख रहा उसका सही है बैसुजीत यादो का सही है छाया गर्ग बिलकुल करेक्ट है सिवानी चौरसया चार का अंसर सही है सी बिलकुल सिवानी very good ठीक है अरहीं है में आज़िए पांच नंबर का हल लिखेंगे पहले पांच कोईश्च taking चार का हल बताई बसं connections कि ऑन करिए 5 किलो मीटर से ए सक 안च किलो मेटर से 18 107 मीटर कटाई प्रक्रतिएं देखिये इनको हल करने का दो तरीका है कि इसमें मैं दोनों बताऊंगा ठीक है इसको हल करने का दो तरीका है आप को तुमें दोनों बता दूं कि दोनों दूसरे में बताएंगे चलो आई यह ठीक है इसका जबाब दीजिए फटाफट इसको देखिए पहले इसको हल कर दें तब उसका देना चलो देखो भाई यह डेकामीटर है ना मैंने कल पढ़ाया था बहुत अच्छे से पढ़ाया था अभी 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 बताया हूँ एक देकामीटर में एक हजार सेंटीमीटर होता है यह तो आपको याद रहना चाहिए एक देकामीटर में एक हजार सेंटीमीटर होता है यानि यह हो जाएगा पंदरा हजार क्योंकि पंदरा है माइनस 95 यह जब पंदरा हजार से 95 घटाएंगे मोटा मोटा समझ लीजिए अग लेकिन हम सव में से पांच कम घटा आ रहें पांच छोड़ रहें उसको दान दे दे रहें है तो चौदासव पांच आएगा आपसा नमबर सी सही है कौन सा सही है सी नमबर सही है समझ में आया पूश्चन नमबर पांच का 32 सो आ रहा है एक से नालायक हैं पता नहीं कहां से आ जाते हैं अभी तो मैंने पचवा नमबर लिखा भी नहीं का अंसर आ गया का हां अच्छा स्वरी मतलब लिखा है पूरा नहीं लिखा चलो ठीक यह पचवा में उर्जिनल है मैं क्या काहँ यह नहीं मैंने तो आपसदस कहां से आगे तुम्हारा आइए ठीक है पांच किलो मेघ्र को को डीका मेघ्र में बदलना है अब एक किलो मेघ्र में कितना डीका मीघ्र होता पहले यह बताओ एक किलो मीटर में कितना डेका मीटर होता बताए जब आप दीजिए पहले यह बताओ तब आगे बढ़ें देखिए आप लोगों ने पढ़ा है हमने पढ़ा न मिली सेंटी डेसी मीटर डेका हेक्टो किलो मीटर कहा जा रहा भई मिली सेंटी डेसी मीटर फिर देखा हां फिर हेक्टो फिर किलो कितना भई कितना नेहा बर्मा किवल आपी का आया बखी किसी का नहीं है यह सब तमासा देखने के लिए आये का सौ होगा ना लगबग लगबग नहीं सौ होगा ठीक है तो क कितना होगा एक किलो मेटर में हांड्ड डेक lihat कितना हंड्रेड डेकामीटर तो भया हो यह तो माइनस में चला जाएगा यह तो माइनस में आएगा ना दीए इसका मैं पूरा कहाणी लिखतेता हूं क्योंकि मैं कउन्फ्यूज हो रहा हूं इसमें ऐसे होता है no मिली सेन्टी डेशी मीटर कीटेका है एक्टो टिलो अब समझना हमें क्या करना है हमें किलो मीटर से डेका मीटर में बदलना है किलो मीटर यह है सब्सक्राइमेटर यहां से शुरू करेंगे एक 2 था लो choix कि तो फीस होगा hunडड़ होगा तो ऑनज़र कितना आए यह तो फांच किलोमीटर जो है है इसमें कितना आएगस फांच शौ देकामीटर यानि फाइनल मैं मइनस काorit 2-3100 डे का मीटर आएगा इसका अंसर कितना आएगा माइनस का तेरा सो डे का मीटर आएगा कि समझ में आ रहा है ना कि इन्नोसेंट हर्ट लेस जी गुड इबनिंग नाम तो आपका बिल्कुल हर्ट लेस की तरह है हाँ चलिए जल्दी चलिए मम्ता साकेथ जवाब देने से पहले कोई समझा तो है नहीं अच्छा जवाब देने से पहले कोई समझाता तो है नहीं मतलब हर ते कि जली ठीक है कि हो गयाना समझे ए 我們 आप लोग अब किस चन कर आगे बढ़िए कि 202 001-ございます निकाले इसका अंसर कि इसका अंसर दो तरह फे लिखा जा सकता है क्योंकि दोनों अलग अलग रासे यह भाइया से समझ में आएगा इसमें राजनीती हो रही है चुनाव आ गया यूपी में 2022 करना कभी कभी क्या होता है पार्टियां का एक दूसरे में गठ बंधन हो जाता है सब जानते हो अच्छे फिन अब कहो कि यह राजनीती की बात कहां से आ गई देखो एक चीज याद रखना भारत देश में रहना है अगर राजनीती से दूर रहना है न बरबाद दूद के दुले किनारे रहेंगे इनसे कोई मतलब हैं नहीं कितना भी पढ़ लिख लो अगर यह गड़बर टाइप के हो जाएंगे ना वैकेंसी यह नहीं आएगी वैकेंसी आएगी पूरे नहीं होगी समझ रहो ना तो इनको सुधार के रखना आपकी जिम्मेदारी है क लिखे एग्जामपल के लिए अगर मैं कुछ पीछे अगर चलूँ अभी सायद 2019 में SP का BSP में गटबंदन हो गया था है ना तो यह जरूरी थोड़ी है कि SP का BSP में ही हो कभी-कभी यह भी तो हो सकता है कि BSP का SP में हो रहा है फिर SP का BSP में हो जाए तो बतलग उल्टा भी इसका अंसर आप लोग मुझे किलो मीटर में बताईए चलिए किलो में में बताईए इसको दूफरी तरह से भी समझ लीजिए जैसे होता नहीं कभी-कभी अलग अलग धर्म समुदा में लोग साधी कर लेते हैं तो भाई फलाने फलानी जाती में अपना का नवर्जन कर ले बताईए दूसरे में आ सकते हैं आए चलिए इसको बात करते हैं अब हमने क्या कहा था आभी कि एक किलो मीटर में सौ डेकामीटर यह बता है ना लेकिन इसका उल्टा भी हो सकता है एक डेका मीटर में एक बटा सो किलो मीटर, ठीक है, आईए, अठारा सो डेका मीटर में, अठारा सो बटा सो किलो मीटर, ठीक है, अब अठारा सो बटा सो, इसको आप घटाईए, किस में से, पांच किलो मेटर से घटाईए गटाईए जो आंसर आयगा वह किलो मेटर में आेगा दोनों तरीके से आ ज़सकता है इसमें से माइनस में आ फाड़े हैं इसको मिटा दे रहे हैो आप लिख लीजीए गा अठारा सो बटा सो आया है किलो मीटर में हुझ ए 1 1500 बटा सो किलो में एडर में तो हम क्या करेंगे 5 से 18100 में क्या चूट किया ऐसे इसको खटाएंगे और माइनस में जाये!! हुझ यह है.. एक किलो मेटर में 100.. gratitude कमेटर.. तो एकalten कमेटर में एक बटा सो किलो मीटर गहीं जा रहा है कि नहीं इक बर फिर से देखते हैं ठीक है इसको गटा के देखो आप लोग कितना अ कि कि एक किलो मीटर में सो डेकामीटर अई यह होता है इसलिए एक डेकामीटर में एक बटा 100 km तो 1800 decometer में 1800 बटा 100 km ठीक है गटाओ 500-1800 बटा 100 फाइनल में आएगा माइनस का 1300 बटा 100 माइनस का 13 आएगा बस 13 क्या आएगा माइनस का 13 km कि देरा किलो मीटर आएगा माइनस में ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुट सबसे पहला जबाब है नहीं हाँ बर्मा का नहीं हम इसरा का बाद में हैं लेकिन इन दोनों का गलत है क्रिफना कुमार का सही है अस्वनी कुमार का सही है क्योंकि आंसर माइनस में आ रहा है प्लस में नहीं ठीक है 18 ग्राम को 720 मिली ग्राम से घटाईए अगले कुश्टन पर आईए फटा फट दोड़ के आईए आईए जल्दी आईए 18 ग्राम माइनस 720 एमेल एमेल नहीं एमजी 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 एमेल तो मिली लीटर हो गया एमजी मतलब मिली ग्राम इसको घटा के बताईए कितना आएगा अनिल बर्मा जी प्लेलिस्ट बनी है वहाँ से जाके देखिए अच्छा भाई का फोन यूज करती हो चाहे जिसका भी करती हो देखिए प्लेलिस्ट बनी है अब प्लेलिस्ट में जाके देखिए चलो जल्दी फटा फट आगे बढ़ें एक मिनट वही इसको बताओ ना यार पूछ तो रहा हूं इसको बताओ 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 इसका सबसे पहला जो जबाब आया है वो आया किरिफना कुमार का इमांसु सुकला दूफरे नंबर पर हैं बाकी यह सब भगवान भरोसे यह कुछ नहीं कर रहें नहीं कोई जबाब नहीं आ रहा है इनका चलिए ट्राइ करिए ममता साकेत यह कौन से दुनिया में जा रही है भी ठीक है देखें इसका दो तरह से अंसर लिखा जा सकता है काय दो तरह से लिखा जा सकता है एक तो ग्राम में लिखा जा सकता है एक मिली ग्राम में लिखा जा सकता है तो भईय देखो mily, सेंटी, डेसी, गराम, पहले तो मुझे यह बताओ, आप लोग, कि एक गराम में remote mg, यानि, मिली गराम बोलिये, जल्दी बताईए फटा-फट, ये इसी पे गराम मान लेंगे, जहां मीटर है, ये गराम, यानि, गराम यहाँ है, और मिली ग्राम यहां है दोनों में बीच में दो और भी प्राड़ी है कोई बताया हिमानसु जी ने सबसे पहले बताया बहुत अच्छे हिमानसु जी नेहा मिसराज ने बताया आधा दूरा वो भी आधा दूरा आओ चलो ठीक है देखते हैं देखेल यहां से समझेए मिली ग्राम तक चलना है तो लंइ ग्राम को सभी क मिल ग्राम नहीं ग्राम को ली ग्राम को ग्राम को ली ग्राम को तो एक तिनटे पॉंट हमें उपर चलना थे हैं तो तो हम तीन 0 लगाएंगे यह यह थैंड़把 guard 2–1 kg में 1,000 mm ठीक है इसको 1K भी लिखा जा सकता है इंटरनेशनल नंबर सिस्टम के अकॉर्डिंग एक हजार को 1K 1K का मतलब एक करोड नहीं वन किलो थाउजंड ओके जलो तो बहिया एक गराम में एक हजार मिली गराम होता है तो अठारा में कितना हो जाएगा अठारा हजार मिली गराम और माइनस साथ सो बीस अठारा हजार से साथ सो बीस घटा के मुझे बताओ कितना आएगा अब यह भी नहीं बताऊंगा मैं अब यह मैं नहीं बताने वाला हूं घटा पर चलो आगे बढ़ो जल्दी जल्दी कि अगले पर चलें अ हो जाएगा नहीं अठारा सु पंचानबे इमेल को टवंटी टू सेंटी लीटर से घटाएगे आड़ नंबर डाल दो थोड़ा अच्छा लगएगा अठारा सु पंचानबे इमेल को को वाईस 22 CL सेंटी लीटर ML मतलब मिली लीटर बताईए गटाईए 17,280 बता रहे हैं सब ठीक है बहुत अच्छे Very good सभी का कमेंट आ रहा है बहुत अच्छे Very good Very good आगे बढ़े फिर हम लोग फटा फट दोड़ते हुए सरपट चलो आगे बढ़ते हैं यह भाया ML से सेंटी लीटर में जा रहा है यानि ML मतलब यहां से सेंटी लीटर बगल में तो हीया ही समझ लो इसका जब आप कोई बताएगा मैं बताता हूँ एक ML में अगर सेंटी लीटर में बदलोगे भाया सेंटी लीटर बड़ा है ठीक है तो एक बटा 10 cmL होगा इस लिए 1895 ml बरावर 1895 बटा 10 cmL यानि फाइनल में हम कह सकते हैं 1895 बटा 10-22 यह ऐसे करना पड़ेगा जो अंसार आएगा cmL में आएगा कुछ समझ में आया थोड़ा बहुत आया तो फटा फट सेशन को लाइक करिए देखिए इतने लोग देख रहे हैं कलास को लाइक नहीं करते हैं न तो कभी-कभी दिलोएट तूट जाता अंदर से समझ रहा हो अब कुछ नहीं करेंगे तुम लोग लाइक नहीं करते हैं पानी भी खतम हो गया है अब कपड़ा भी दुलना है भीगव करका सुबेरे अरे सबका नहीं मेरा ही है क्योंकि मुझे किसी दूसरे का दूला पसंद नहीं आता है प्रॉब्लम यह है आईये चलिये तो इसको क्या करेंगे घटा लेंगे तिर्चा मिर्चा गुड़ा कर लो ऐसे यह जाएगा 1895 माइनस यह 220 क्यों भाई साहिए न 510 कितना आएगा कोई बताएगा हम चलिए ठीक है 1895 में से 220 घटा लेते हैं इतना तो घटा कि आप लोग करी सकते हैं अब इतने बच्चे तो हो नहीं अब इसको करके आप लोग करिये मुझे नहीं बताऊंगा इतना भी बताऊं तो भाद है चलो नहीं आज हमारे यहां गर्मी पढ़ रही है आज हमारे जल्दी करिए फटा फटा अगला बढ़ते हैं नाइन नंबर टेन नंबर में आगे चलें तीन हजार डेका ग्राम को तीन किलो ग्राम से घटाए यह चलिए तीन हजार डेका ग्राम माइनस तीन केजी एवाई एक के बार लिखो इसको घटाए आदा हिंदी आदा इंगलिस लिखा हूँ आप लोग समझ जाओगे ना क्या कहना चाहता हूँ जल्दी करिए फटा फट जल्दी करिए यह कलास आज लास्ट है फिर अगले मंडे को होगी तबता में तीन दिन होती है सोमवार मंगलवार बुदवार जल्दी करें फटा फट अगे बढ़ें एक इंपोर्टन जनकारी आपको बता दें वो यह है कि अगर आप यह आपके घर परिवार में कोई इंटरनेट लगवाना चाहता है यह मैं रोज आपको साधान करता हूं आपका हमने एप्लिकेशन की लाइब कलास के लिए बिसेस रूप से और रिकार्डेड कलास के लिए इसको लगवाया था पूरे वन यह का रिचार्ज कि आप देखरों स्क्रीन पर अभी भी आठाज़ार 698 रुपए दिख रहा है थारा पैसा भीना मतलब का खराब हुआ क कर रहा हूं बाकि आपकी इच्छा है अगे बढ़ें चलिए ठीक है डन आगे बढ़ते हैं अब क्या करना है कि इसको कर लीजिएगा हुआ नौसो असी सेंटीमीटर को नौसो असी सेंटीमीटर से पंदरा मीटर घटाईए कि कोईश्चन नंबर दस मान लीजिए कोईश्चन नंबर ग्यारा भी लिख लीजिए रेस्मी सिंग जीओ फाइबर अच्छा है ठीक है जीओ फाइबर अच्छा है मुझे भी पता है मोबाइल का हमने जितने भी हमारे एसिस्टेंट लोग थे जो कंपनी के नंबर थे हमारे यहां पीवियर स्टडी के मैंने सब जीओ में पोड़ करा दिया पहले एटल में ही और यह ब्राडबेंड में केवल पैसा फसा इस होजा फे अभी इसकी केबल लटकी हुई है यह केबल भी बहुत जल्दी मैं यहां से अटाने वाला हूं आप लोगों को सावधान इसलिए करते हैं क्योंकि आप लोग हमारे बहुत ही करीबी हैं और मैंने इन से बोला भी है जाहने कि भधई अब हम लोगों को सावधान करेंगे इतना टाइम तो होता नहीं हमारे पास कि हम इनके कर्ष्टूमर केर में लगे रहें हार्दम लगे रहें कि इसलिए मैंने सोचा कि लोगों को सावधान करें आई यह कि 820ड रूपए है रुके रहे है चार सो बीस रूपया पुशन नंबर 12 अगला लिखिये पटाफट 9000 सिकेंड से 3600 सिकेंड से तीन घंटे घटाईए 3600 सिकेंड माइनस तीन घंटे फटाफट करिये पुश्चन नंबर 13 9000 सिकेंड माइनस पचीस घंटे जबाब बता दें देखिए साथियों 1 मीटर में 1000 सेंटीमीटर होता है हुह तो अगर हम 1 सेंटीमीटर में मीटर निकालें तो 1 अपान 1000 हो जाएगा मीटर ओके तो 25 cm में अगर मीटर देखेंगे तो 25 वान 1000 हो जायागा इसको काट पीट दीजिए जो कट पीट जाए हम काटे पीटेंगे नहीं सीधा फीधा लिखेंगे तो 0.025 मीटर कुछ लोगों ने बताया था लेकिन बीच में 0 न लगाया था असनेह तिवारी बलक करतें तब तुम जानोगी नहीं है ना पता नहीं कहां कहां से आ जाते हैं यह सब मतलब हैं तो बहुत अच्छे बच्चे लेकिन कभी-कभी ऐसी बात बोल देते हैं न कि पूरी आत्में सुलक जाती अंदर से समझ लो मैं देखता हूं ऐसे नालायक सब्सक्राइब 맞़ी वीडियो बनाना क्या है की अचयाह कैसे वेटियो बना करना तो बटन दबाने का खेल होता है बस बन की तया है चलो आपब हाल आगे बढ़ते हैं अपल तक क्या है जैसे एक छोटा नंबर लोटे हैं फूर मैं चोड़ी को आती है बताये है कि सबको गिंधी आती है secondo जैसे शी सबको आती है पाढ़ा भी आता हो पाहडा थोड़ा बहुत आता होगा जाधा पाला हमें भी आता है कि एक तो यह तो आप सब को पता है इसकी परिभासा हम नहीं बताएंगे परिभासा आप खुछ समझ जाओगे पहले आप सिर्म मतलब देखो बस चलिए देखिए यह जो फोर है न वन से वहाँ पर क्या लिखाए बिभाजक क्या लिखाए बिभाजक न यहीं फोर को किस किस संख्या से पूरी तरह से बिभाजित किया जा सकता है यही अपवर्तक है समझे रहे हो न? जैसे कहे हैं कि तुम्हारी कोई गुप्त बात है सीक्रेट एकदम तुम्हारी और उसकी और उसे कुछ लोगों ने मतलब किसी तरह से हासिल कर लिया है तो वही क्या है? आप दोनों के अपवर्तक हैं कि वही उस बात को आगे बढ़ा सकते हैं बाकी कोई तूसरा नहीं समझ रहे हो न? कुछ समझ में आए कि नहीं? जैसे कोई आपकी गुप्त बात है सिक्रेट है एकदम और उसको आपके दो नलाइक दोस्त जान गए तो वो क्या है? वही सिर्फ वही सिर्फ वही दो क्या है? अपवर्तक है मतलब ऐससे समझ लो आईए इधर साइड में देखते है ये फोर अब विभाजित का मतलब क्या है? पहले वो भी बता दें जैसे देखिए फोर में हमने अगर वन का भाग किया आफमसे बच्ष और वन क territorial फोर bon इसमें थोड़ा कुछ न समझ में आया होगा लेकर अभी कुछ नहीं समझ में आएगा थोड़ा देर बिलकूल धरगण थाम के बैठे रही है देखते रहाए और मगर प्यार से और मगर सोना नहीं कि देखते देखते आजाए नहीं यह क्या रहा जीरो न इस तरह से अगर फोर में हम टू सेट भाग करें तो भाई सिधी सी बात है हम सबको पता है कि दो का पाड़ा पढ़ना जब तक चार ना आ जाए बच्पन में यह पढ़ते आए ली पढ़ते आये न कि यह कितना जाएगा दो दुन चार सने भी कितना ज्यो नुग आएगा ना अब आगे समधना हम कहने क्यावालव मूई यह कितना ज्यो आज emission seperti भाज़क जो भी कि आया उसने मतलब सेसपल जीरो आइख और हम फोर को फोर हिभाग करें तो होरो जब फोर तब भी क्या आएगा जीरो अब बताइए यह सब सही जा रहा कि नहीं डॉली सिवानी आंसर सही है अच्छा हर्सिता सर्मा रंगोली राजपूत अनुपम सिल्पा केसरवानी सोनी नेहा बर्मा नेहा मिस्रा नेहा तिवारी दिव्या तिवारी अनुपम इंगलिस स कि नाम क्या वहिए आपका बहुत ज्यादा नीन आती इस टाइम वैसे भी जो मजा है सोने में वह नहीं दुनिया के किसी खोने में तो आप जाके सो जाएं किरभा करके यह बताएए कि आप थ्री से डिवाइड करेंगे तो जीरो आएगा बताएए अगर हम लोग कोई ऐसा काम करने जो हमारी life के लिए important है तो नीन्द नहीं आती है आप सोचीए एक मिनट के लिए एक मिनट के लिए सोचीए कि आप किसी की बारात में गए हैं आपकी बहुत ही बेस्ट फ्रेंड या आपके बेस्ट फ्रेंड की साधी हो रही है और जैमाल का टाइम हुआ तो क्या तुम सो जाओ गया हो बैठके नहीं न अखे तुम्हारी बिल्कुल गड़ी रहेंगी देखो कई से मुझ कर रहे हैं व लेकिन पढ़ने में निंद क्यों आती है क्योंकि ऐसा लगता है यह सब बिना मतलब कर रहें कभी इसमें दिमाग कामी नहीं करता है यही वजफ नीद आती है इसमें जीरो सेस्फल नहीं आएगा क्योंकि तीन के किसी भी भाग में अगर हम पढ़ें तो पहाड़ा पढ़े नहीं आयाएगा तो 233 सेस्फल 1 आएगा हमने क्या कहा था कि 670 आनाचाहिए एक यानि कहने कहिने का ये तत्य पर है कि हcesso 1001 1 और 4 हम कह सकते 1 2 और 4 यह क्या एक है इसके क्या है आप और तक क्या है आप ओरं तक यानि अगर हम कहें कि 4 का और तक बताये तो 4 का पुर्तक 1 2 4 1 2, और 4 अगर कोई ऐसे पूठे की 4 का कोई एक अपジャ taşer दो बतादेता है ये कोई अगला कोई एक बतादेता अपरिए किंसी के गलत यह रह क्योंकि था यो सकता चाला कहिए लिगमाफ फिरा के पूंचर ली को करा कि है कि संख्याचार के कितने पुर टान को सकते है तो ब्दार्ण दूर पर तो लेबल की परिच्छा दे रहे हैं तो आप तीन बता देंगे गलत नहीं है ठीक है पर्याप्त है तो आप इसी तरह से आप मुझे बताईए कि संख्या 6 के कुल कितने अपवर्ताख हो सकते हैं जल्दी से जवाब दीजिए देखते हैं सबसे पहले कौन बता रहा है संख्या 6 के कितने अपवर्ताख हो सकते हैं इसमें जितना जादा हम घुल मिल जाए उतना ही कम है हमारी कोशिस होगी जल्दी जल्दी आगे बढ़ने की लेकिन आप लोग तांग मत अड़ाना बीच में संख्याचे के कितने आप और तक हो सकते हैं अनामिका चौधरी जी हम कमेंट आपका देख रहें बस उत्तर का इंतजार है जल्दी बताइए अनुपम बहुत अच्छा बेरी गुड नेहा बर्मा भाई डाली बोलें या सीवानी बोलें या कुछ भी न बोलें एक से लोग पता पूरे गांवाले का नाम ही अपने उपर रख लेते हैं चलो ठीक है वन टू थ्री और शिक्स चार अपवर्तक हो सकते हैं क्यों मैंने गलत लिखा किया नहीं सही है यानि संख्या छे के कितने अपवर्तक हो सकते हैं चार अपवर्तक हो सकते हैं दूसरी इसकी एक जो और भासा बोलने भासा नहीं इसका दूफरा नाम है विभाजक संख्या 6 के 4 विभाजक हो सकते हैं इंग्लिस में बात करें तो टोटल नंबर आफ डिवाईजर हो रहें किसके 6 के सभी को समझ में आ रहा ना कि नहीं आया कोई ऐसा प्राणी है इसमें जिसको ना आया हो कोई एनिवन सर्माना नहीं यहां लाजसरम नहीं लगनी चाहिए बताईए अच्छा ठीक है अगर आप लोग लाजसरम छोड़ी चुके हो मतलब पढ़ाई में तो इधर बताईए 15 इस कुमार दिब्या काजल ठीक है भाई देखो कोई नराज नहीं होना थोड़ा थोड़ा आप लोग जागते रहो इसलिए अगर हम आप लोगों के ऊपर कोई बीच बीच में टिपड़ी भी कर देते हैं तो इसको बिल्कुल दिल से मत लगाना हम समझ रहे ना नहीं तो इसमे पहला जब आप कौन बताया है एक तीन पांच और पंद्रा कि यह 135 और पंद्रा जो बताया भाई योगेंद्र सिंग गलत है योगेंद्र जी आप जल्दी में गड़बड़ी कर रहे हो पूजा स्री गुड इबनिंग डॉली फैजल अली रंगोली ठीक है बहुत अच्छे चलिए आगे चलने बढ़ें आप लोग समझ गए सभी तो एक सूर में बोलिए यस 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 और हाँ ये सेशन को जो लाइक नहीं किये न भाई ये देखो ऐसी गलती ना करो आप लोग की भी कुछ जिम्मेदारियां हैं आप उसे समझ ये क्योंकि हम सब कुछ छोड़ चाड़ कि अगर आपकी कलास चला रहा है इतनी ठंडी में तो आप कलास को लाइक भी किया करिए हम चलिए फटा फट लाइक कर दीजिए हर कोई अभी आधा कोई आधा नहीं लाइक किया मतलब पचास परसेंट ऐसे हैं जो नहीं किये भाई कि बरवाद हो गया मैं तो अब मैं कुछ नहीं बोलने वाला हूं जब तक हर कोई लाइक नहीं करेगा जिनको पढ़ना पड़ेगा जिनको जानना जाएगा चलो क्योंकि दोनों लोग की गर्ज होनी चाहिए ना अभी 28 लोग ऐसे हैं जिन्होंने जामत नहीं उठाई कुछ लोग सोच रहे होंगे लाइक करने से का मिलता है तो बताएं जो आप लोग इंस्टागराम या फेस्बूक पर अपनी सेलफी लगाते हो इसे करके मूठेण करके ना वहां जो लोग लाइक करते हैं मिलता है ना वैसे यहां भी मिलता है उससे ज्यादा कुछ नहीं लेकिन वह जरूरी होता है कि आजिए चलें आगे बढ़ें हमें लगता física कमेंट थोड़ा सुलो मोड में किया घया इसलिए यह लोग कमेंट नहीं कर पा रहें इस पीड में अच्छा एक मिनिट का स्पीड मॉड है हो हो हां इसे कि अच्छे बच्चे हैं स्लो मोड में बंध कर देता हूं चली आप कम करिए बिल्कुल इच्छा की अंतिम पूर्ती तक चलिए तो यह हो गया ठीक है अब आईए इधर साइड हम बात करते हैं इसके जो अपवर्तक हो सकते हैं वह 1 3 5 और 15 क्यों इसके अलामा कोई और भी हो सकता है क्या इसके अलामा कुछ और भी हो सकता है क्या हम नहीं न इसके कितने हो सकते हैं कौन-कौन 1 2 3 तो होगा नहीं 4 5 10 20 यानि कुल अपवर्तक की संख्या कितनी है 20 में आपको दिख रहा है कुल कितनी है 6 है अब हम इसको खतम करके आगे बढ़ते हैं ठीक है फटा पड़ चलिए आगे चरते हैं हम ओके तो यह आप और तक आप लोग समझ गए सभी समझ गए लेकिन यह इतनी छोटी छोटी नंबर से काम नहीं चलेगा अभी बढ़की नंबर में भी काम करना पड़ेगा क्योंकि आगे बढ़ेंगे तो ऐसे छोटा-छोटा में थोड़ी काम चलेगा अच्छा इसका जो जब आप सही सही देगा हम मान लेंगे कि उसको आने लगा उसको एक सर्प्राइज मिलेगा अभी तुरंद चलिए देखते हैं कौन बताता हैं सबसे पहले तो मुझे यह बताओ एक सब्द में कि 84 के कुल कितने अपवरता हो सकते हैं इसके लिए आपका कल्कुलेशन थोड़ा तेज होना चाहिए मतलब गिंती पहाड़ा आना चाहिए इसके कुल कितने अपवरता हो सकते हैं 5 7 9 या 12 जबाब दीजिए फटा-फटवता यह जल्दी करिए कितने अपवरता हो सकते हैं बताना नहीं है कौन-कौन है सिर्फ इतना बतादो पहले कि कौन मतलब टोटल कितने हो सकते हैं जल्दी बताईए अरे वाह नेहा बर्मा इन्होंने भाईयत सब पूरी कहानिये लिख दिया इतनी जल्दी कमाल है बहुत अच्छा बेरी गुड और यह सब अभी तक यह नहीं किन पाए क्या कि टोटल हैं कितना चलिए ठीक है अच्छी बात है 28 बाद में लिखा है 42 मतलब सही यह का ठीक है बहुत अच्छे बरी गुड दस बारा लगभा गया ना बारा आई यह देखिए अप वर्तक क्या है आप सभी जान रहे हैं इनके टोटल बारा पॉर्तक हैं कौन-कौन है एक दो तीन चलिए लिखते चलिए फटा-फट एक तो चार पांच से तो कटेगा नहीं कभी भी 6 अब देखिए जो गिंती 6 से कट रही वह बारा से भी कटेगी सीधी सी बात है लेकिन 12 सते 84 होता है न यानि 7 से भी यह कटेगी पक्का है और 8 से भी कटेगा क्या नहीं कभी कभी नहीं कटेका 8 कि यह क्यों नहीं कटेगा 12-8-96 ऐसा कुछ होता है क्या कि नहीं होता है 9 से कभी नहीं कटेगी 10-11 पूंदसे तो कोई चांसी नहीं 11 से भी नहीं 12 से कटेगा 12-7-84 सी तेरा से भी कटेगा क्या यह है नहीं तेरा सत्य इक्यानबे नहीं कटेगा 14 से कटेगा 14 छंग 84 होता है 15 16 बिल्कुल नहीं कटेगा 17 18 मुझे नहीं लग रहा कटेगा भी अब सीधा-सीधा यह किस से कटेगा एकाइस से कटेगा क्यों क्यूंकि चार एकम चार चार दूना आठ ठीक है एकाइस के बाद 28 42 और 84 कि इतना 28 42 और 84 यह इसके क्या है अपवर्तक है क्या है अपवर्तक है अंसिका समझ में आ रहा है नरेस हरसिता रंगोली दिब्यासिलपा अकमल और चौधरी जी आ रहा समझने तो इसको हम यहीं पर टॉपिक पर इंड करते हैं अब अगले टॉपिक पर चलते हैं क्योंकि यह कहानी जितना भी करते जाएंगे कमी है यह कुछ नंबर दिए गए आप लोग इनका आप और तक कर लीजिएगा और करके और खुद से और कल लेके आईएगा ठीक है इतने नंबर है इनके आप और तक आप लोग खुद से करिएगा कितने कितने हो सकते हैं यह बताईएगा चलिए हो गया यह अब आगले टॉपिक पर चले अफनेहा जी आपकी जो भी बाते हैं आप नंबर पर भेज दीजिए नीचे नंबर चल रहे हैं इंक्वारी के लिए आप उस पर अपनी बात को लिखके भेजिए वहाँ पर आपको समधान किया जाएगा जो भी आप कहेंगी चलिए तो अगला सब्दों को उठाते हैं जिसका नाम है अपवर्ते देखे इसमें थोड़ा अंतर है ज्यादा यह बिलकुल उसका अलग है यानि वो दूसरे दिसा का था यह दूसरे दिसा का है ठीक है अब इनको लिखिए देखिए इनका मतलब है एक परकार से पहाड़ा क्या है पहाड़ा ठीक है जैसे देखिए मैंने 7 अगर लिया तो 7 के जो गुड़ज है कहने का ये मतलब है कि इसके सभी गुड़ज हम ऐसे निकालेंगे वो नमबर में 1 से मल्टीपल करेंगे 7 फिर उसी नमबर में 2 से मल्टीपल करेंगे 14 फिर उसी नमबर में 3 से मल्टीपल करेंगे 21 फिर 4 से करेंगे 28 और फिर 5 से करेंगे इस तरह से 35 अब मुझे एक बात बताईए आप लोगों को जहां तक मालूम है क्या इनके अपवर्त निश्चित संख्या में होंगे या निश्चित होंगे अनलिम्टेट जिस तरह से आपको दिख रहा है क्या इनका कभी अन्त होगा भैजाल अली बताईए छे अन्त होगा की नहीं होगा कुछ लोग सोच रहे होंगे कि 10 तक करेंगे बस होई जायेगा नहीं गलत है इनका कभी अन्त नहीं होगा यह निश्चित नहीं है सीवानी और डॉली यह अनिश्चित है इसका मतलब यह थोड़ी है कि केवल 10 तक कर लेंगे इसे 7 दहमा 70 बस काम खतम नई हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं ये भी क्या है सेबन का मल्टीपल ही है इसको 12 से भी कर सकते हैं सेबन का मल्टीपल है ये भी सेबन का मल्टीपल है यानि हम कह सकते हैं कि ये अनलिमिटेड होते हैं जैसे आपके मोबाइल में अनलिमिटेड मोबाइल में कॉल करने को मिलता है कि गुपतु करते रहते हैं आप लोगों को जानके बड़ा चंभा होगा जो कि आधिकतर लोग नहीं जानते होंगे क्या आप जानते हैं कि मोबाइल में जो अनलिम्टेड बात करने का एक प्लान मिलता है किसी भी परकार का नंबर है क्या उसमें चाहे जितनी बात कर सकते हो कर ला सकते हो आप लोगों को लगता है अनलिम्टेड का मतलब कि आप 24 गंटे लगे रहो नहीं चलेगा उसमें भी लिमिट है यह लिमिट मैंने भी क्रास किया था इसलिए मुझे पता है अधिक्कतर कोई 100 message का limit होता है ने डेली 100 message आप send कर सकते हैं उसके उपर नहीं उसी तरह से उसमें भी limit होती है लेकिन मुझे थोड़ा लीमिट में confusion हो रही इसलिए मैं आपको नहीं बता रहा हूं क्योंकि एक दिन ऐसा हुआ था आप लोगों की call बहुत सारी आती हम लोग return करते हैं हमारे टीम के द्वारा तो वहां से पता चला है चलिए ठीक है फिलहाल उसके बारें बात में बात करेंगे आए इस पर बात करते हैं तो अभी हम क्या कर रहे थे अपवर्थ हम आप अपवर्थ ना यह बताएए मैंने एक नमबर लिखा 12 कोई भी इन में से इसका तीन अपवर्थ बताएए जल्दी बताएए तीन अपवर्थ बताएए जल्दी करिए फटा फट जल्दी करिए फटा फट बताएए नेहा मिस्रा ठीक है और कोई एनिवन पूजास्त्री डॉली सिवानी पंगोली ठीक है बहुत अच्छे बरी गुड और कोई एनिवन योगेंद्र अकमल सोनू सिल्पा ठीक है बरी गुड चलिए जल्दी जल्दी फटा फट बताते जाएए ठीक है एक और बताएए इसके मैंने क्या पूछा अपवर्त पूछा मल्टीपल पूछा आप लोग मुझे इसका मल्टीपल बता सकते हैं कोई दो मल्टीपल इसको मैं खतम करके आगे बढ़ाऊं क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है देखिए अभी तक कुछ कुमेंट नहीं कर पा रहा था अभी थक मैंने उनके लिए भी मौका दे दिया प्रिया सुकला जब आप दीजिए कोईस्टन का अगर सिर्फ नाम ही लेने की पीछे परेसान रहेंगी तो नाम नहीं लेते हैं नहीं यहीं तो हमारी प्रॉब्लम है समझ मैं आ रहा ना सुकला जी आपकी कमेंट मुझे बहुत अच्छे दिख रहा है चलिए तो मैंने पूछा इसका मल्टीपल या अपवर्त या गुड़च तो कोई भी दो बता सकते हो आप मैंने दो ही पूछा था दो तीन जो भी तो आप ऐसे बता सकते हो 24, 36, 48 यह सुरू के हो गए हां चाहे तो 120 भी बता दो तब यह गलत नहीं है ठीक है नेहा बर्मा इन्होंने बताया 168 & 252 कोई बता रहा 84 & 168 ठीक है सब का सही है देखे सीधी सी बात यह है कि वो संख्या जो 84 में मल्टिपल करके प्राप्त की गई हो वो सभी इसका अपवर्त या गुडल क्या बोलते हैं उसे गुड़च होगी ठीक है जैसे देखे एकजामपल के लिए अगर हम 84 में 9 का मल्टिपल कर दें तो 9, 36, 83, 9, 82, 3, 75 तो यह 756 भी क्या है यह अपवर्त है यह गुड़च है कुछ भी कह सकते हो अगर हम वही 84 को सिर्फ 1 से मल्टिपल करें तो 84 आएगा यह 84 भी क्या है यह 84 भी क्या है भाईया यह भी क्या है यह मल्टिपल है किसका 84 84 का खुद मल्टिपल है ठीक है ओके आगे चलें कोई डाउट किसी को किसी के मन में कोई डाउट बताइए जल्दी बताइए नहीं न तो इस तरह से आप लोग मल्टिपल निकाल लेंगे हाँ जो लोग 168 बता रहे हैं पता नहीं किस से गुड़ा करें वह दो से करेंगे न सायद हाँ दो से करें यह दो चौक आट दो अठे सोला ठीक है कोई दिक्कत नहीं ओके तो इसका मतलब यह आप लोग समझ गए मल्टिपल समझ गए और डिवाइजर समझ गए उमेश गुपता ठीक है उमेश बहुत अच्छे नहीं हां मिसरा बेरी गुड आईए एक और बताइए इमांदारी से बताईएगा बड़ा प्यार से बताईएगा आईए देखिए एक नंबर मैंने ले लिया 128 128 क्या 64 इसका मल्टिपल हो सकता है एनिवन बताईए क्या 64 इसका मल्टिपल हो सकता है हम सभी जल्दी से बताईए प्रिया सुकला दिल्पा सोनू मैंने पूछा आ कि 128 का 64 जो है वो मल्टिपल हो सकता है गुड जो हो सकता है अक्सर लोग बता रहे नहीं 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 पर्मा बता रही हां हो सकता है और कोई अनिवन कोई बता रहा हां कोई बता रहा नहीं कि कुछ लोग यह सोच रहे होंगे कि इसको भाग दे देंगे दो से हां दुछंग बारा दुछे उकाट मतलब एक बटा दुछे कर देंगे इनका यह मतलब होगा हां आईए देखते हैं देखिए मैंने क्या बताया पहले इसका परिभासा सुन लीजी परिभासा सुन लीजी आप लोग इसको इतना समझ यह ठीक है आप एक और बताते हैं ठीक है 128 अभी बात करते हैं आगे 1280 क्या यह 1280 का मल्टिपल हो सकता है बताइए हो सकता है कि नहीं कि जल्दी बताइए हो सकता है है आप लोग कहेंगे हां देखे एक्शुली इसका मतलब आप एक लाइन में ऐसे ही समझ सकते हैं कि कभी भी बाप की उम्र बेटे की उम्र से कम नहीं हो सकती है है न है और अगर ऐसा है तो वे प्रियल में उसका बाप नहीं है वो उसका बेटा भी नहीं है किसी और का है समझ रहे हो ना एक बात में बस कहने का यह तात्य पर है कि वह संख्या जो इसका क्या है अपवर्त है या गुडज है उसको जब ऐसे किया जाया ऐसे मतलब ऐसे समझीए यह 1280 इसको 128 से भाग करें तो यह कट जाए जीरो आ जाए तो क्या ऐसा कभी संभव है कुछ लोग सोच रहे होंगे कि गुड़ा करके बनाया जाता इसलिए इसको एक बटा दूर से गुड़ा करके निकाल लेंगे तो एक बटा दूर से गुड़ा करके नहीं निकालते हैं यह बताइए हमको आप लोग कि क्या ऐसा करने पर कभी जीरो आएगा असेस फल हाँ दसामलों असामलों में नहीं ले जाना है दसामलों में ले गए त legitimate where the सिदा सिदा क्या कोई पूढ संख्या में भाग जाएगी स्की इसमें नहीं झाएगी न है अगर नहीं जाएगी तो हम कहसे हैं कि ही 128 का जो मल्तिपल हो 64 नहीं हो सकता है ठीक है समझ गए ना यानि कहने का यह मतलब है कि गुड़ज यानि अपवर्त कभी भी किसी संख्या से छोटा नहीं हो सकता है ठीक है इसका एक एक है तो कुछ वर्णवडा माज़ान भूझ है कि विए फिर दोनों समझ गए कि अपवर्त भी समझ गए और गुडडश इसमें और क्या है यह तो अभी आप लोग सिंपल सिंपल सा समझ मेल इसमें कुछ खतरनाक भी है इनकी परिभासा लिक्वातें है हाँ, इनका परिभासा लिख लिजिए दोनों का पहले, क्योंकि समझा तो मैंने दिया है, परिभासा लिखेंगे तो थोड़ा और किलियर होगा, लिखिये, परिभासा लिखिये अप लोग, परिभासा लिखिये, कौन सा पहले लिखेंगे पहले आप वर्तक का लिखिए अप वर्तक या विभाजक का लिखिए पहले जल्दी हेडिंग डालिए फटा-फट देखें होता क्या है मैंने अच्छे समझा दिया अप अरिवासा आप अपने हिसाब से लिख सकते हो कि नहीं कितने लोग लिख सकते हैं बहुत से लोग लिख लेंगे मुझे पूरी उमीद है है ना वह संख्या अथवा बैंजक अभी बैंजक के बारें बात मने नहीं किया भी करेंगे बात में ठीक है वो संख्या अथवा बैंजक जो किसी दूसरी संख्या अथवा बैंजक को पूरा-पूरा विभाजित क करता है मतलब डिवाइट करता है ठीक है दी हुई संख्या अथवा बेंजक का अपवर्तक कहलाता है परिभासा मतलब डेफिनीशन ठीक है उदाहरण के लिए लिख लीजिएगा जैसे माल लीजते हैं मैंने 12 लिखा तो वो संख्या अथवा बेंजक जो दी हुई संख्या का यानि दी हुई संख्या बारा है तो वो संख्या बेंजक छोड़ दीजिए क्योंकि बेंजक कहां काम नहीं है वो संख्या जो इसको पूरा-पूरा विभाजित करें वो इसका क्या अपवर्तक है तो क्या हो जाएगा ह能 dallाइक ओपाइब 25 से भी वोगा ट्रीसे भीविगा फोर से भी होगा में तो ये सुछा ओर आपड़त貌 एक हैं किलो कि पाइख संग्हें कि आया समझ में वहें आप लोग कra से को लाईक nella कि की इस एक लग सेगा 50 से ज्यादा लोग जुड़े हैं लाइक अभी तक मात्र 38 लोगों ने किया है बाकी लोगों को सारा मार यह थोड़ा-थोड़ा उससे भी कमी लोगों ने किया 30 लोगों ने किया बस अभी हमारे में अपडेट नहीं हुआ कुछ लोग चले भी गए इसमें से जो है उन्हों उन में से अवे दिखतर नहीं किये क्यों कोई कमी है तो बताइए नहीं तो हम आगे टॉपिक पर चलें टाइम ना बरबाद करें फटा फट लाइक करें जल्दी से हाँ क्रिफना कुमार ठीक है कमेंट आ रहा है तो यह हो गया अपवर्त वाला लिखिए अपवर्त या गुड़ाजीस को लिखिए 2 लेखिये फटाफट वो संख्या होगा पेंजक आं उप टो जो जो ज़िस जिस से ठीक है इधर देखिए जिसे मैंने इसका एक्छामपल पहले लिखे लें के तो याधा समझ में आएगा इसका आप लिखे जैसे मान लेते हैं मैंने लिखा 12 यह दूसरे वाले का है तो यह 12 हो जाएगा 24 हो जाएगा 36 हो जाएगा डाट डाट यह क्या है इसी के परिभासा हम लिख रहें ठीक है तो वह संख्यात वह बंजक जिसमें जिसमें किसी अन्य दी हुई संख्यात वह बंजक से पूरता भाग दिया जा सके वह संख्यात वह बंजक जिसमें किसी अन्य संख्यात वह बंजक से पूरी तरह से भाग दिया जा सके वह सभी संख्याएं उसका क्या का लाएंगी अपवर्त का लाएंगी है ना ऐसे तो कुछ होगा न इक्जाम्पल से आप समझ गए कि नहीं बाकी इसे आप अपने अपने से भी लिख सकते हैं कहने का मतलब आप समझ गए इसे एक दूसरी भाशा में पहाड़ा भी बोल सकते हैं किसी भी संख्या का ठीक है जैसे यहां पर देखिए 12 का पहाड़ा क्या बारा एकम बार दूसरे तरीके से इसको लिख लिजिए यदि कोई संख्या अथवा बेंजक किसी अन्ने दी हुई संख्या अथवा बेंजक से पूर्ता विभाजित हो जाए तो पहली संख्या अथवा बेंजक को दूसरी संख्या अथवा बेंजक का अपवर्ते या मल्टीपल कहते हैं ठ ठीक है हो गया चलिए उदारन के लिए लिख लेजिए 12 और 12 के आगे लिख लेना 12 एककम 12 12 24 आई 36 आशे पूरा लिख लेना ठीक है यह आप लोगों का काम हो गया खतम अब आगे बढ़ते हैं ठीक है कोई दिक्कत किसी को कोई पारेसानी तो बताईए मौहसिन दुबारा बोलो दुबारा बोलो मतलब अकल तो आएगी नहीं कभी तो हम क्या करें अब अकल तो लाके देंगे नहीं जिसको बोलने काई तरीका नहीं है उसको बोल के क्या करेंगे चलिए ठीक है आगे क्या करना है यह समझ गया आप लोग दोनों हो गया अब इसका अगला इस्टेप है LCM और HCF ठीक है क्या है LCM और HCF लेकिन उसके पहले एक चीज है वो क्या है इसको हिंदी में क्या बोलते हैं मालूम है LCM को हिंदी में क्या बोलते हैं कोई जानता है अच्छी अफ को क्या बोलते हैं बताइए जल्दी से कोशिस करिए इसको बोलते हैं लगुत्तम समाप वर्तक नहीं वर्त बोलते हैं कि वर्तक यह महत्तम समाप वर्तक होता है न बताइए फटाफट अ देखिए इसके पहले हम बात करते हैं किसकी पहले बात करते हैं फैक्टर की फैक्टर मतलब गुडण खंड की बाकी उनकी बात-बात में करेंगे क्योंकि जब तक यह नहीं आएगा यह नहीं आएगा तो जैसे माल लेते हमने कोई नंबर लिखा 24 किन-किन संख्याओं से completely divide हो जाएगा वही क्या होता है वही क्या होता है इसके फैक्टर होते हैं ठीक है तो जैसे देखिए अब 24 1 से completely divide हो जाएगा 2 से भी हो जाएगा 3 से भी हो जाएगा 4 से भी हो 6 से भी हजाएगा 12 से भी हो जायेगा कि 24 कुछ को से मुझ ही की नहीं ऐनी सक्परता कितने है अरे वह ही अभी जो पढ़ाते होते हैं कुल डाके फैक्टर ओ क्या क्या होरा था भई यह यह ओ आप पढ़ाई दिया हो यह नी फैक्टर औहो गया इसका मतलब है न है इसका एक और नाम मिल गया फैक्टर फैक्टर बोले या गुडनखंड बोले या विभाजक बोले या आपवर्तक बोले या डिबाइजर बोले ये सब एक कहें याद रखिएगा इनके सब नाम डेल सारे ठीक है क्या क्या है देखिए दो नाम तो यहां लिखा है एक और खतरन नाक नाम यहां मिल गया ठीक है चलें फिर देखिए साथियों आप लोग नार्मल संख्या से तो परचीत हैं जैसे अगर मैं आपसे बोलूं कि बताईए अगर थार्टीन का 5 में मल्टीपल होगा तो आप सभी जानते हो तो थार्टीन फाइब चांग सेक्स्टी फाइब यानि तेरा पच्छे पाइसाथ ही होता है सही लिखाओं गलत है सही है लेकिन अगर मैंने कहा कि याक्स वाई का मल्टीपल वाई से कर दीजिए तो आप कहोगे यह कौन सी गड़ित है क्योंकि बहुत से लोगों को नहीं पता है चल यह ठीक है तो कल हमने कुछ कुश्चन भी दिया था आप लोगों को क्या कोई हमें इसका अंसर बताएगा फटा फटा अनामी का चौधरी कल मैंने बहुत कुछ बताया था अब आप थोड़ी सी को़्विस्टो करिये घुला फसा हरसिता सर्मा नेहा गोटम नेहा नाम के छे लोग हैं तो अगर मैं एक लोग का नाम बोलूंगा न तो सब लोग अपना-अपना जान लेना नेहा Todo-सी कुछ और तीन होग मैं यह तिवारी नेह मिष्तरा और नेहा सिंग ऐसे कुछ करके 5-6-7 लोग हैं चलिए इसका अंसर सबसे पहले कौन बताया है और गुला ने भी बता दिया है कृष्णा कुमार ठीक है आएए बात करते हैं इनके बारे में डीटियल में देखिए किसी भी चीज के बारे में जानने से पहले उसकी तहह तक जाना चाहिए क्योंकि हम इस कलास को बड़ा बिंदास पढ़ाते हैं आप-अराम से समझ में सब को आना चाहिए हम हडबड़ी में नहीं रहते हैं ठीक है इनको जल्दी थी वो चले गए तो हमें जल्दी नहीं यह लाइब नंबर है 1818 आएए देखते हैं इनको करने से पहले यहां पर हम दो चीजे समझेंगे सबसे पहले तो यह चर और अचर क्योंकि इनको डीटियल में अगर पढ़ना है तो थोड़ा वक्त देना पड़ेगा ठीक है वक्त देना पड़ेगा क्या आप लोग चर और अचर से परचित है बाकी अगर आपके किताब के अकार्डिंग जल्दी जल्दी पढ़ाएं तो बहुत जल्दी खतम हो जाए लेकिन फिर आप सीख हो गया नहीं है हमारी गारंटी नहीं है लेकिन अगर हम अपने कार्डिंग पढ़ाएंगे तो आप सीख जाएंगे देखिए कोई भी जो हम यह लेटर यूज करते हैं एबी सीडी के एबी सीडी एफ जी अचाई जेके लमनोपी मतलब जड़ तक यह सब होते हैं चर होते ह इनकी संख्या लिमिटेड होती है टॉंटी सीक्स होती है डॉटल मतलब बैरियेबल कुल कितने होते हैं 26 होते हैं देखिए बच्चों जैसे अगर कोई इसी में किचिर-किचिर एक ही बात को करने लगता न भुछ गुस्सा लगती थोड़ा भी बुद्धी नहीं है क्या एक चीज पेस्ट कापी पेस्ट बहुत करें कर रहे हैं उन्हें बलग करें आग्ला देखिए आचर पद में अचर को क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं कंपड बोलते हैं यह मतलब जो गिनती के संखैनों होती जैसे एक दो तीन चार मतलब डडडडडड कुछ भी आनंत तक इनकी कोई limit नहीं होती है ठीक है इन्हें क्या बोलते हैं अचर बोलते हैं इंगलिस में constant बोलते हैं इंगलिस की spelling मुझे थोड़ा कमारी constant बोलते हैं तो यह आप जानगे बोलते हैं इंग зачем में यहां से थोड़ा समझेगा खहतां और इंग्लिस में क्या बोलते हैं इंग्लिस वाले बहुत से हैं बताईए लेकिन मैत की भासा में बताईएगा मैत की भासा अलग है इसमें कोई feeling नहीं होती मैत में बाकि और language में तो feeling भी छिपी होती देखिए यहाँ पर समझेए तो हम यह समझ गए यह और यह क्योंकि जो हम करने वाले हैं अभी उसमें यह सब काम लगेगा अभी तैयार ही कर रहें केवली उद्ध की बस जैसे मैंने लिखा चार यक्स और यहाँ पर लिखा तीन थोड़ा सा यहाँ समझेएगा समझेए यहाँ पर क्या है अगर भगवान थोड़ा सा वी बुद्धी दीए खोपड़ी में भूसा नहीं भरा है तो यह समझना चाहिए कि अगला इंसान अगर कुछ बता रहा है उससे पहले देख लें थोड़ा अपना दिमाग ठंडा करके रखें थोड़ा देर में फिर पूछ लें आप कहोगी डंडा कर दें एक के बार में तो ब्लक करने कलां दूसरा आप सुनता है नहीं हां अगर बुद्धी थोड़ी सी भी है रच्ची वर की तो समझना चाहिए आईए आगे बढ़ें ठीक है ध्यान दीजिएगा बिल्कूल अप्टेंसर न लीजिएगा इसमें अगर हम इसको थोड़ा और इक्सपेंड करें तो यहां पर देखना इसे हम ऐसा कर सकते हैं बताइए कर सकते हैं कि नहीं ऐसा कर सकते हैं क्यों देखिए ऐसा इसको इसलिए कर सकते हैं क्योंकि जैसे अगर हमने लिखा यहां पर आठ तो आठ को भी तो हम दो गुड़ा चार लिख सकते हैं कि नहीं यह के आयन कि गुडनखनड ही तो हुए है ना क्या हुए है वह न तो हम बताने वाले कि नव यहां पर जो यह गिंथी है मतलब में आचरपद है और जो चरपद यह वह क्या है गुड किसका है ये कर वाले Ihr운데 क क्या है थीक है कि रवाले का अगर पूछा जाए कि एक्स का क्यूब का गुड़ांग क्या है तो फो रहे था कोई डिक्कत इसमें कोई प्रीशानी किसी कोई डाउट नहीं ना तो यह आप समझ गए अभी आगे काम लगेगा याद रखिएगा आगे कहानी पढ़ते जाओगे एक पॉइंट ना समझ में आगा दूबारा बताने वाला नहीं हूं क्यूंकि हमसे ज्यादा आगे नहीं बोलेंगे इधर देखी यह बताईए कि तीन यक्स और यहां पर स्क्वाइर यहां पर यक्स स्क्वाइर का गुडांग क्या है यक्स नहीं क्या है जल्दी बताईए फटवट चलिए देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है नहा मिस्रा क्रिफना वाई कोई उत्तर भी बताएगा नहीं अच्छा एक बटा दो वाई जेट का स्कॉयर जेटी स्कॉयर का गुडांग क्या है सबसे पहला जवाब मन्नु ने बताया है बहुत अच्छा मन्नु बेरी गुट मानबें सिंग सतीस ठीक है इसमें अगर मैं पूछू की सिर्फ जेटी स्कॉयर का गुडांग क्या है जेटी स्कॉयर का गुडांग यहां पर आप लोग थोड़ा बुद्धी लगाईएगा मन्नु जी गलत है बिल्कुल गलत हो गया न मैंने पूछा सिर्फ जेटी स्कॉयर का तो जेटी स्कॉयर को छोड़ के जो भी बचरा वो सब इसका गुडांग ही तो है एक बटा दो य होगा बिल्कुल ठीक है वन अपांट टू वाई अगर मैं वाई जेटी स्कॉयर का गुडांग पूछता तब तो यह वन अपांट टू होता लेकिन मैंने सिर्फ जेटी स्कॉयर का पूछा था ओर किया हमारी अवाज तो नहीं कम आ रही न और तो पूरा है क्योंत करदें तो अच्छा गातांग क्या है इसमें इसमें गहात क्या है इसमें बताओ जल्दी बता इसमें घहात क्या आने की कोई जरूरत भी नहीं है हम तो इसमें चर और अचर दोनों का सीखना था कि एक मिनट रुकी हैगा देखने दीजिए कुछ चीज़ें अपवर्त यानी गुड़ज ठीक है इसमें आप इसको सीख गए अब आईए हम चलते हैं मुख्य पॉइंट पे आपको पता है जब वरियेबल्स का हम लोग मल्टीपल करते हैं तो गहते जुड़ जाती हैं गहते क्या होती हैं आपस में जुड़ जाती हैं आईए देखिए समझिए गहते जुड़ जाती हैं कैसे जैसे अगर हम तीन का गुड़ा चार में करें और पांच करें तो आप सभी इसको बताओ कितना आएक पहले हर कोई कर लेगा कितना आएक पो लिए फटफट कितना आएक पहिया सबको मालूमें न लेकिन अगर यक्स स्कौायर का मल्टिपल यक्स और ये यक्स ऐसे करते हैं तो ये थोड़ा अलग होता है बताएंगे इसको ए इसको बी इसको सी मान लीजिए इसको डी मान लीजिए देखिए ये सब अलग अलग काटेगरी के अलग अलग मल्टिपल हैं बस आपको बिल्कुल ध्यान से समझना है ठीक है और जो भी साथी इस सेसन को लाइक नहीं किया उनकी जिम्मेदारी है थोड़ी सी क्योंकि हम भी पूरी मेहनत कर रहे हैं बिल्कुल फ्री आप लोग पढ़ रहे हैं तो भाईया लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए अगर फिर पढ़ना है त आगे बढ़ें चलें ठीक है आईए यह सिंपल सा है आप सबको पता है गुड़ा कर लेते हैं तिन चोग बारा बारा पंचे साथ ठीक है सिल्पा केसरवानी जी बेरी गुड साथ आ गया लेकिन यहां ऐसा नहीं होता है यह दूसरे विरादरी के लोग है क्योंकि आज करके आप इससे ज्यादा समझेंगे आईए अभी मैंने घृत के बारें बताया था गात के बारें बताया था तो यहां पर कितनी घात है बोली है यहां पर कितनी घट है जेके क्यों नसायों के गड़पत साय भीया जिनके कौनों घात नहीं होती ही न उन पे एक घात मान लिया जाता है इन पे सब पे हमेशा एक घात मान ली जाती है ठीक है? इस पे कोई घात से मतलब नहीं होता है लेकिन जो variable होते हैं उन पर घात का मतलब होता है ठीक है समझ में आया ना आईए देखिए अब इसको क्या करेंगे यहां समझीए मल्टिपल करने पर घाते जुड जाती है क्या होता है मल्टिपल करने पर घाते जुड जाती है तो जब हम इनका गुड़ा करेंगे तो सबसे पहले यह चीज देखना है कि सभी चर एक समान होना चाहिए सभी चर क्या होना चाहिए समान होना चाहिए और दूसरी बात यह भी देखना है कि उनकी घाते कैसे हैं तो इसमें चर समान है की नहीं इसके पहले तो आपको एक और चीज पढ़ना था याद सजातिये और बीजातिये पद भी पढ़ना था क्योंकि इसमें सब जरूरी है पढ़ाना आगे की कलास में फिर हम नहीं पढ़ाएंगे आए इसको थोड़ा बता देते हैं फिर उसमें भी चलेंगे ठीक है तो कि यह कि यक्स ऐसे ही रहेगा इसकी गहात दो इसकी गहात एक और इसकी गहात एक कि यह फाइनल में यक्स की घहात हो जाएगी चार यही ऑंसर हो जाएगा समझ में आया इसमें देखिए इसमें जो भी गुडांक हैं गुडांक का आपस में गुडा हो जाता है तो दो का गुडा तीन में होगा ति ये छे हो जाएगा और जो यक्स का क्यूब है उस पर कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है वो ऐसे का वैसे ही रहेगा ठीक है इसमें भी ऐसे ही होगा नो तरीक 27 यह 27 हो गया और यहां पर थोड़ा अलग है सायद आप लोगों ने नहीं देखा होगा हमारी बेसिक कलासे उसमें मैंने बताया था कि देखिए आप लोग कॉलेज में हैं कलास में हैं उसी एज उम्र के हैं अगर हमारी मतलब हमारी नहीं मतलब आप लोगों की अगर बात बेवार बनती है सोच पसंद ना पसंद एक दूसरे से बैठती है तो दोस्ती हो जाती है मित्रता हो जाती है फिर प्यार हो जाता है पता नहीं क्या हो जाता है आप सभी जानते ना लेकिन अगर थोड़ा अलग रहे सब कुछ तो हाव हाव कुछ जादा रहे अटिट्यूट कुछ जादे रहे तो तो नहीं बन पाता ना तो वैसे इसमें क्या होता है मैंने बताया था अगर बेसिक आपने पढ़ा होगा कि अगर चर समान नहीं है एक से अधिक चर है तो उनकी घाते नहीं जुड़ती है वो सब अपना अलग अलग होते हैं ऐसे समझ लीजिए जैसे किसी गर में अगर दो भाई है उनकी साधिवादी हो गई है नहीं नभीली दूलहन आ गई है तो अकसर दो चूला जलने लगता है आप सबको पता है ना यह कोई बड़ी बात नहीं भारतिय संस्कृति परंपरा का यह एक भाग है तो यहां पर कुछ ऐसा ही है क्योंकि यह चर अलग है यह अलग है यह दोनों अलग अलग है तो इनका जुड़ेगी नहीं घात इस पर भी घात एक है इस पर भी घात एक है यह जुड़ेगी नहीं यह 937 तो हो जाएगा यह यक्स का स्क्वाइर ऐसे ही रहेगा और यह वाई का स्क्वाइर भी ऐसे स्वरी जो भी घात है इसकी ऐसे रहेगी चाहे एक लगाईए या फिर मत लगाईए ठीक है तो यह हो गया इसका अंसर समझ में आए लेकिन इसी की जगा पर थोड़ा सा अगर ऐसे होता नो यक्स का स्क्वाइर इंटू यह तीन यक्स अगर होता तो यह नो तरिक 27 और यह दो घात और यह एक घात ऐसे चूड़ जाती तो यह 27 यक्स का घात 3 हो जाता समझ में आ रहा है ना चाप लीजिए फटा पड़ देखिए जो फालतू कमेंट वाले उन्हें बलग कर दीजिए उमीद है मुझे कि वो पढ़ने वाले नहीं है क्योंकि इस कलास में जो पढ़ते हो सीरियस ही होते हैं चोटे बच्चे इतना रात में पढ़ते नहीं इसमें बच्चे नहीं बच्चे वाले पढ़ते हैं तो जो फालतू बच्चे आगे उन्हें बलग करिए आप कमेंट द कुछन बताईए फिर हम थोड़ा सा इसमें और डीटील में आपको बताएंगे पूरा गहराई से मैं पढ़ा रहा हूं जो पेड़ वाली क्लास बच्चे लेते हैं 300 रूपया महीना जमा करके वैसे तो 700 से कम होता नहीं कभी-कभी हो जाता है उसमें भी ऐसे ही पढ़ाते हैं हम तो कहीं दो जागा नहीं पढ़ाते हैं दो तरह नहीं पढ़ाते हैं बिल्कुल पूरा दिल से पढ़ाते हैं ठीक है लेकिन अगर आप पढ़ेंगे तब ना पढ़बेने करेंगे तो क्या होगा कुछ नहीं होने वाला आईए देखिए यह बताईए कि 19 यक्स का गहात 5 और यक्स और यक्स का स्कॉयर कि इनका मल्टीपल करेंगे तो कितना आएगा अगर समझ गये तो बताईए कि समझ गये तो बताईए मनीज पांडे जी आपसे निवेदन है कि आप सांध रहिए कि कि कितना आएगा कोई बताएगा अंसर कुछ ऐसे हैं जो चुप रह नहीं सकते हैं और कुछ ऐसे हैं जो बोल नहीं सकते हैं हम हम इसका सबसे पहला जवाब दिया है भाई क्रिफना कुमार ने 19 यक्स पावर 8 बता रही है क्रिफना कुमार जी क्या आपका नाम क्रिफना कुमार है कुछ और है 37 गुपता बहुत अच्छे नेहा मिस्रा यह लोग वह हैं जो टॉप पे हैं मतलब 100 लोगों में टॉप पे हैं बाकी सब लोग हैं वह एबरेज में देखे जिंदगी में ना दोई लोग का नाम होता है एक जो उपर से नमबर एक पर आता है जो नीचे से नमबर एक पर आता ह तो पांच तीन आठ उननीस यक्स का पावर आठ आएगा बिल्कुल सही है जिन लोगों ने बताया था उनका करेक्ट जबाब आईए इतना हो गया यह सब डन आगे बढ़ें अब तो यह आप लोग समझ रहे हैं अगर तो अच्छी बात है कुछ और कर लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं चलिए इंटू य इंटू एक बटा दो इंटू यक्स वाई अब बताईए इंटू वन अपान यक्स इसको पूरा हल करेंगी तो कितना आएगा इसी में थोड़ा कुछ और चीजें बता देते हैं इसको आप बताईये कितना आए गा देखते हैं सबसे पहले कौन बता पाता है अगर जो भी थोड़ा सा भी दिमाग लगाएगा न कर ले जाएगा मैं बहुत जल्दी जल्दी बोलता हूं कोसिस करता हूं खुद को रोकने की और चलता भी बहुत जल्दी जल्दी हमारे साथ कोई मार्केट नहीं जाता है कहीं पैदल जाता है तो लवट आता है रास्ता लवट आता है कहता हम नहीं जाएंगे देखिए थीक है जिनको नहीं पता वह नो लिखके कमेंट करें या नो Fleisch कुन को नहीं पता है बहुत चब्सक्राइब लिजिए वहाँ कोई हमनगर चल रहा है लग से आठ एक्स का स्कॉयर वाई का स्कॉयर आ रहा मनीज का मुझे लग रहा कि मनीज नहीं सबसे पहले बताया भी यह ठीक है देखते हैं अक्सर लोगों को नहीं आ रहा है और कोई कोई कह रहा है सायद सायद इतना आएगा आएए देखते हैं अक्सर लोग नो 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 बोल रहे हैं बड़े इमानदार हैं यह दिल से इमानदार हैं बता दे रहे हैं कि मुझे नहीं आ रहा है कुछ लोग तो ऐसे लागे लगाया उलजाते हैं बेवकुब बनाते हैं कि उनको आता भी नहीं और बोलते भी नहीं मुझे नहीं आता देखिए यहाँ पर दो तरह के प्राणी है एक चर है एक अचर है तो हम चर चर को एक तरफ कर लेते हैं आचर आचर को एक तरफ बरियाबल को एक तरफ कांस्टेंट को एक तरफ आए फटाफट तो फोर मैंने लिख लिया यह a b c d वाइसे लिख दिया इसका कोई मतलब नहीं है ठीक है इंटू 1 अपान 2 कोई नमबर तेहां और है नहीं इंटू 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 लोग इसको यक्स वाई समझ लिये होंगे हो सकता है क्यों यह गुड़ा का चिन्न था कुछ लोग कन्फ्यूजन रहे होंगे यह गुड़ा का चिन्न है यह यक्स नहीं था अगर यह यक्स नहीं था तो इसमें सिर्फ एक का यक्स था जो कि यहां से कट गया तो सिर्फ वाई बचा है तो बचा और वाई बचा है और एक वाई और बचा है एक यह बचा है वाई यह वाला एक यह वाला कि तो फाइनल में टू वाई का स्क्वाइर आएगा यह आठ वाट कहां से आ रहा इन लोगों का हां जिसका आठ आ रहा था उसका गलत भाई आठ कहां से आया कि मैंने कुछ गलत कराएगा कि यह वन अपान टू था हाफ था तो कट गया तो टू ही तो बचा टू आई का इसको कराएगा क्यों बताइए किसी को कुछ कहना है इस पर सही है न हो साक्षी तिरपाथी आपने तो बड़ी लंबी कहाने लिख दिया यह इतना आएगा चलिए इसको मिटाए हो गया किसी को कोई अपत्ती है तो बताइए इस पर देखिए इसको आएगा समझ में इसके पहले थोड़ा सा हमें और पीछे अभी चलने की जरूरत है थोड़ा और पीछे चलने की जरूरत है पहले हमें आना चाहिए वो क्या बोलते हैं सजातिये और बिजातिये पद लाइक और अनलाइक टर्म्स हमें आने चाहिए तो इसमें से कितने लोग हैं जो लाइक टर्म्स जानते हैं बताइए फटाफट जितने सजातिये पद जानते हैं वो सभी यस लिखके कमेंट और जितने लोग नहीं जानते वो नो लिख के कमेंट करेंगे जल्दी करें देखते हैं कितने लोग को पता है तब तक हम इसको रगड पोच देते हैं क्योंकि इसकी बड़ी सेवा खरनी पड़ती है एक बार विगो के मिटाना पड़ता है फिर रगड रगड के मिटाना फिर पोचना क्या करें गरीबी में बोर्ड नहीं आ पा रहा है डाइलाक रूपया का बोर्ड आएगा डिजिटल वाला वोसिस में हैं आज आएगा हो सकता है चलिए इधर देखिए तो बहुत से ऐसे हैं जिनको आता है बहुत से जिनको नहीं आता है यह भी इसी का हिस्सा है यह चैप्टर 10 में भी है तो हम अभी पढ़ा दे रहें तो चैप्टर 10 में नहीं पढ़ाएंगे ठीक है चैप्टर 10 में भी यह है अब जातिये पद अनलाइक टर्म लाइक टर्म ठीक है इनका मतलब यह है साजातिये जैसा कि नाम से असपर्ट है साजातिये मतलब यह कही जाती कि जैसे आपको पाल मालूम है कि हमारे भारत देश में सब्वेत्ता संस्कृति में साजी बिया अपने जाती में होता है ना मालूम है ना और कहीं दूसरे धरम में कोई कर लिया तो फिर इस देश और समाज की दिश्टि से बहुत बड़ा गुना होता है लेकिन हानियम और जो कानून इस देश का आप किसी से भी किसी भी जाती में किसी भी धर्म में साधी बिया कर सकते हैं ये कानून कहता है संभिधान ये काहे के लिए बता रहे हैं क्योंकि इस से संबंदित है सजातिय मतलब जो एक ही जाती का हो लेकिन इसमें दो चीज देखा जाता है सजातिय के लिए यहाँ पर दो चीज देखा जाता है जैसे समझेगा दो चीज में क्या क्या नमबर एक चर समान होना चाहिए यहाँ पर देख लीजिए सजातिये के लिए क्या क्या चाहिए ठीक है चर समान चाहिए और नंबर दो घातें समान चाहिए चाहिए समान बोले हैं बराबर देखो इसको सामान नहीं लिखे हैं बस तु नहीं है समान मतलब इक्वल इक्वल ठीक है मोनिका यादो जी बहुत अच्छी बात है मैं देर करती नहीं देर हो जाती अच्छी बात है आईए इधर देखिए यह क्या बन गया सजातीय पद की बात कर रहे थे चर समान और गाते समान तो यह बताएए मैंने लिखा 3x का स्कॉायर और यह और यह लिखा x का क्यूब ठीक है ध्यान से देखिएगा चारो आप्सन ध्यान से देखिएगा फिर मुझे बताएएगा x का 5, y, 3 और 3x स्कॉायर c वाले में है 9x का क्यूब, x का क्यूब और 8x का क्यूब d वाले में है 1 बता 2x का क्यूब और 3x का क्यूब और 9x का स्कॉायर क्या इसमें से कोई सजातिय पद हैं जल्दी से बोल ये अगर कुछ भी समझ में आये तो ये चारो आप्सन में क्या कोई like terms है भाई इतना गंदा गंदा तो अपना नाम लिखे हो, मैं क्या बताऊं इनका सिर्फ बात नहीं समझे, इनका नाम मुझे नहीं समझ में आ रहा है ये पूछ रहे हैं कि आपके online class कब कब होती यूटूब पर यूटूब पर सुबह 8 बजे, साम 7 बजे, रात 9 बजे, रात 10 बजे ये कुछ free class'े हैं जो सारवजनिक होती हैं, बागी बहुत सारी class'े होती हैं, सब यहां नहीं बताते हैं इसका सबसे पहला जो जवाब दिया है, उनका नाम मैं बोलूँगा, उनका नाम है सतीस गुपता सतीस गुपता के पहले डॉली ने बताया था, बहुत अच्छा, very good डॉली ने सी बताया था, सजातिये हैं, और मुझे लगता है कि इन्होंने सबसे पहले बताया था तो हम इस से ये मान के चलें कि आप लोगों को सजातिये पद आता है लेकिन इस कलास में बैठा हुआ सबसे कमजोर चात्र जो है, उसको भी आना चाहिए, हमारी ये कोसिस है, है ना तो फिर हमें बताना तो पड़ेगा ही थोड़ा बहुत आईए फिर इधर देखते हैं, C नंबर आपसंस आई है C नंबर आपसंस आई है ठीक है तो हाँ सही क्यूं है, इस पर भी डिसकस कर लेते हैं सही क्यूं है देखे यहाँ पर यक्स की घात, पहले तो चर समान होना चाहिए, कंडिसन दो है चर समान चाहिए, घाते समान चाहिए यहाँ पर चर समान है या नहीं बोलिए हां या नहीं सभी बोल या नहीं बाईयों और बैनों चर समान है कि नहीं अब मुझे ऐसा तो एक्टिंग आती नहीं है वह देख बैटरी लो हो गई एक मिनट मैंने ऐसी बात ही बोल दिया कि मेरा कमे खरब हो गया जाना नहीं कोई दर देखिए हां तो इसमें चर समान है लेकिन घाते समान नहीं है पहला यह खरा उतर रहा है दूसरा में घाते समान होनी चाहिए घाते समान नहीं है क्योंकि यहां पर तीन घाते यहां पर दो दो है इसलिए पहला सही नहीं है पहला क्या है यह बिजातिये है यह सजातिय नहीं है दूसरे पर आजाईए इधर साइड में यक्स का पावर 5 वाई का पावर 3 और 3 यक्स का स्कॉयर क्या इसमें चर समान है गाते समान है नहीं न जी तेन जी माफी चाहते हैं अभी हमारे टीम के मेंबर जो हैं वो छुट्टी पे चल रहे हैं चौदा तारीक से हो सकता है कल से सब जोइन करेंगे तो वाट्सअप का रिपलाई पिछले एक सबता से किसी का नहीं हुआ सबी नंबर पर हजारों मैसे जाए हैं सब रिपलाई करेंगे आप थोड़ा धार बना के रखिए धार बना के रखिए वाटसपॉले आईएं तो इसमें चर समान भी नहीं है दूसरे में घाते तो समान वैसे भी नहीं है इसमें पाँच घात था इसमें मतलब नहीं होता है ठीक है इस गिंती से कोई मतलब नहीं होता है तो यहां पर नौ है यहां पर आठ है इससे कोई मतलब नहीं यहां पर चर यक्स है यहां पर यक्स है यहां पर यक्स है ठीक है घात यहां पर तीन है यहां पर तीन है यहां पर तीन है यह सभी चीजों में खर इसमें भी यक्स है लेकिन यक्स यक्स तो है प्रॉब्लम यह है कि यहां पर गात दो है कि समझ में आया ना इस लिए सजाती है नहीं देखिए जो डाउट वाले हैं उनको एक बात बता दें कि जो चात्र पीवियर स्टडी की प्रीमियम कोर्स ज्वाइन किये हैं डाउट सिर्फ उनी को बताया जा सकता है क्योंकि हमारे यहां यूटूब पे 3,25,000 बच्चे हैं तो हम सबको डाउट नहीं बता सकते हैं माफी चाहते हैं सिर्फ यूटूब पे देखिए अगर से समझे कि हमारा प्रफनल नंबर अलग से तो उस पर आप पूँच सकते हैं अब भी अगर कोई बात रह गई तो बताईए आप लोग कोई दो सजातिये पद बताईए जल्दी बताईए कोई दो सजातिये पद बताईए मिटी जाता बसाईए पांडे जी ठीक है परिसान मत रहिए अच्छी बात है आपका नाम बहुत अच्छा है चलिए कि क्रिफना कुमार ने सबसे पहले बताया है और अस्वनी कुमार गलत है बच्चा आपका गलत है गलत है भाईया बाबू गलत है मन्नू तिवारी इन्होंने भी कोशिस किया है सही है इनका भी ठीक है देखिए आप लोग कोशिस कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है जो उनको मैं क्या कहूं जो कोशिस है नहीं कर रहे हैं बस सिर्फ उमीद बना के रखें सब अच्छा अच्छा होगा मतलब पेड़ नहीं लगाना मूँ फैलाक बेटे रहो कि आम गिरेगा आम की जग होगा ठीक है आप लोग मुझे उमीद है कि सजातिय विजातिय समझ गए इससे ज़्यादा और भी बताएंगे तो काफी लंबा हो जाएगा कहानी आए देखिए इधर साइड में यह बताइए कि तीन एक्स क्या यह सजातिय पद है क्या यह सजातिय पद है भाई यह मीट माही कोई मीट यह मैं समझ नहीं भा रहा हूं यह सब एक आईडी से कमेंट करने के अलग-अलग यह सजातिय पद है या नहीं नहीं क्या इसमें कोई सजातिय पद है जिसे निकाला जा सकता है इसमें सजातिय पद है जिसे निकाला जा सकता है आईए देखे बताते हैं इधर साइड में लगवग साब हर कोई मुझे लग रहा है कि जान गया जो नहीं जान गया थोड़ा भ्यास कराना जरूरी है इसलिए मैं करवा रहा हूं तो बिल्कुल परेसान नहीं होना है यहां पर मैंने एक और भी लिख दिया वाई घात पांच हां सिल्पा केसरवानी इजी एस्टडी हरसिता ठीक है बहुत अच्छे इसमें सजातिये पद हैं जिनकी घाते समान हैं जिनके चर समान हैं वह एक जैसे मैंने बताया ना अभी दोस्ती और प्यार वाली बात जो बप scc मालें मालूं होगा आपको थिनके देखे सबसे पहले तोगहात समान होना चाहिए दूसरा उस्वरी व Nossaड़ समान होना चोंजी संग्याétais च्च चील तोERE करें नहीं यह तोछ गलत हो शुकल हूड़ नहीं सोगला में मिश्ड मेता तो हो जाता है यह सब एक होते हैं कुल मिला के तो इन लोग का क्या सिस्टम में मुझे नहीं पता किसी के बारें फिला हल जादा लेकिन हां कहने का मतलब यह है कि यह भारतिये संबेता और संस्कृति में ऐसा होता है तो ऐसे यहां पर क्या है इनकी जाती समान होना चाहिए यह जाती है सजाती है मतलब समान जाती के समझ रहे ना समान जाती के तो यह और यह समान जाती के हैं दोनों में क्या है एक्स एक्स है तो यह हो गया तीन एक्स का क्यूब और यह हो गया नो एक्स का क्यूब आप सोच रहे होंगे भाया एक्स तो इसमें भी है और एक्स तो इस इसमें भी है फिर इसको कहे छोड़ दे रहें कि इसको कहे छोड़ दे रहें क्योंकि इनकी पावर अलग-अलग है एक चीज और भी आप मलूम होगा लोग देखते हैं अगर कोई बहुत बड़ा भिकमंगा है तब भी कोई नहीं पूछता है ना तो थोड़ी पावर भी होनी कुछते हैं लोग वक्त के साथ खैरियत नहीं हैसियत पुझते हैं इसलिए काम्याब बनिए काम्याब बनिए समझ रहिए शे क्या सजातिय हैं क제 दोनों सजातिय हो सकते थे क्योंकि इनकी पावर समान है मतलब इनके भी 2 नेवालवा इनके भी लेकिन इनकी जाते लग-अलग है अब इस वज़ातिय नहीं है इसवजा से कि समझ में आया समझ में कि नहीं है आगे चलें कोई दिक्कत इसमें किसी को तो बताईए अ कि हटापड बताइये कोई प्राब्लम तो बताईए कि आगे चलें परी कि टो यह क्या सजातिय नहीं है अब इसमें कोई भी सजातिय पद नहीं बचा है लगबग मुझे लग रहा सभी समझ गये होंगे फिर चेंज करा जाए इस टॉपिक को अच्छा एक और बताइए तीन एक्स हर बार लिख रहे हैं अपकी तेरा हो गया एक्स का थरी नाइन एक्स का पावर फाइब और दो एक्स का पावर दो क्या इसमें कोई सजातिय पद है क्या इसमें कोई सजातिय पद है पटा पट बताइए ऐसा है कोई या नहीं इस पीड ली भाई यहां इतना कम इस पीड में बताने से तो लोग वह ऐसे डर रहे है बताइए ठीक है कोशिस करते रहिए इसमें कोई सजातिये पद नहीं है क्योंकि कुछ न कुछ अडचन अटक रही यहां पर या तो घात बराबर नहीं है और या तो चर बराबर नहीं तो सभी समझ गए कि इसमें और कुछ बताना पड़ेगा सभी समझ गए हैं अब हम चलते हैं इसके जो मुख के पॉइंट है उस पर चलते हैं मीट माही वाई पहले यह बताइए आप हैं कहां से क्योंकि आपकी लेंग्वेज और आपकी बात मुझे कुछ अलग सी लग रही मीट माही और मीट यह तो बोलेंगे ना इंग्लिस मुझे कम आती थोड़ा तो यह बताइए कि कि पंदरा यक्स का घात तीन इसमें से कौन इसका गुड़नखंड या बोलें अपवर्तक नहीं है कौन इसका अपवर्तक नहीं है पहला इसका इसका इन में से कौन अपवर्तक नहीं है अपवर्तक नहीं है बताइए मतलब बीभाजक जिसे बोलते हैं या डिवाईजर कौन है ऐसा जो इसका डिवाईजर नहीं है यह बाई बी बतादो अगर बीबी मत बोलो रात के टाइम में दर जाएंगी कुछ लोग देखो आप लोग ना कुछ गडबड कर जाते हों अब भी आपसन बचा है तो कोई बीबी बोल रहा है कोई दीन बार भी बोल रहा है कोई चार बार बोल रहा है एक बार बोलिए ठीक है तो यह वाई क्योंकि इसके जब हम गुड़न खंड करेंगे या फैक्टर करेंगे तो यह तीन गुड़ा पांच गुड़ा एक्स का क्यों भी इतना हो सकता है या फिर एक्स इंटू एक्स इंटू एक्स भी हो सकता है लेकिन इसमें कहीं भी वाई नहीं आएगा वाई आएगा? नहीं आएगा न अच्छा अगर आप्शन में थोड़ा सा हम बदलाव कर दें तो कौन सा सही होका जरा समझ न अगर आप्शन मैंने ऐसे कर दिया यहाँ पर ऐसे कर दिया यहाँ पर मान लेते हैं कि मैंने ऐसे कर दिया यह बताईए अब इसमें से इसमें से कौन इसका अपवर्तक नहीं है 15 yaks cube का अपवर्तक नहीं है इनमें से कौन बताईए बहुत ज़्यादा टाइम अब इसमें नहीं बिताना चाहिए मुझे ऐसा लगता है कि इतना ज्यादा पढ़ा दे रहें ज्यादा हो जाएगा कोई चीज उतने गराण करना चाहिए इतना हजम हो जाए ने तो हजम नहीं होगा त्यों गड़बड़े आपका पांच चैप्टर खतम हो गया आज में इतका कल छटवा चैप्टर पढ़ेंगे आज में वही पढ़ाने वाला था लेकिन इसमें ये थोड़ा बचा रहा गया था सिल्पा केसरवानी मानबेंद्र बंधना चोहान मनीशा दिब्यातिवारी डॉली मीट माही माहीरा पंडित रोसनी कुमारी उपेंद्र चोधरी कृषना नेहा बर्मा नेहा मिस्रा नेहा सिंग मानबेंद्र सिंग ठीक है नाम बोल लिए खुष हो गए ना आपने आईए इसका C नमबर आपसंस आई है क्योंकि ये एक्स का पावर 4 है और इसमें एक्स का पावर 4 तक कहीं है यह नहीं तो ये C वाला हो जाएगा ठीक है और इसमें और भी बहुत कुछ है लेकिन कितना पढ़ेंगे हम लोग आईए इधर साइड में आईए क्या आप लोग इसका मल्टीपल कर सकते हैं कोई है ऐसा खतरनाक आदमी कोई ऐसा डेंजरस है परसंद जो इसको कर सकता हो बताए जबाब दीजिए अगर ऐसा है कोई तो देखिए ये ये चीजें भी आपको आने चाहिए ये चीजें भी आपको आने चाहिए कोई बताएगा कितना आएगा नेहा मिस्रा जी ने बता दिया कि एक्स का पावर 3 और एक्स की पावर 2 क्यों भाई यह सही है और कोई एनिमन क्रिफना कुमार ठीक है भाई नेहा जी का सही है नेहा मिस्रा जी का सही है क्यों बताएगा जी का सही है